ओम शांति। गुड मॉर्निंग। मीठा baba हम मीठे बच्चों को बड़े प्यार से पालना दे रहे हैं। संगम युग की प्रभु पालना पाकर हम बच्चे देवता बन रहे हैं। तो baba कह रहे हैं ये सारी दुनिया रोगियों की बड़ी हॉस्पिटल है। baba आए हैं सारी दुनिया को निरोगी बनाने। निरोगी कैसे बनेंगे? योग से। क्योंकि हम सभी द्वापर से अब तक बीमारी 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 अर्थात विकारी बन गए थे। अब baba हमें पावन बना रहे हैं। baba कहते हैं एक स्मृति रहे जिसके कारण हमारे अंदर शक्ति रहेगी, मुरझाइश नहीं होगी, दुख की लहर नहीं आएगी। वो कौन सी है? अभी हम इस पुरानी दुनिया, पुरानी शरीर को छोड़ घर जाएंगे, यह स्मृति होनी चाहिए। और यह भी सोचना है कि हम नई दुनिया में पुनर्जन्म लेंगे, क्योंकि ये आत्माओं को जब नहीं रहती है स्मृति तो वो दुखी होते हैं, रोते हैं, भटकते हैं। लेकिन अभी हमें भटकने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि स्वयं भगवान मिल गए, भगवान का ज्ञान मिल गया और ज्ञान पाकर हम अमर हो रहे हैं, अर्थात आत्मा का ज्ञान मिल गया है, जिसके कारण ये स्मृति हमें हमेशा रहना चाहिए। baba कहते हैं कि ये पुरानी दुनिया, पुरानी शरीर, पुराने घर छोड़ जाएंगे नई दुनिया, नए घर में। baba कहते हैं हम अभी राजयोग सीख रहे हैं राजाई में जाने के लिए। बाप हम बच्चों के लिए रूहानी राजस्थान स्थापना कर रहे हैं, जहां स्वर्ग सुख शांति अपार होगा, आनंद से हम आत्माएं भरपूर होंगे, ऐसी दुनिया होगी। baba कहते हैं वो राजस्थान, रूहानी राजस्थान स्थापना कर रहे हैं। यही स्मृति रहे तो दुख की लहर आ नहीं सकती, कभी आत्मा को दुखी होगी ही नहीं, अगर बस यही स्मृति रहे। baba ने आज बहुत प्यारा सा गाना याद किया, तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही वो बंधु सखा, तुम ही वो, तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। baba हम बच्चों को सर्व संबंधों का अनुभव करा रहे हैं, सर्व संबंधों की पालना दे रहे हैं। तो baba कहते हैं ये जो गीत है ये नए नए को समझाने के लिए है, ऐसे भी नहीं कि यहाँ सब समझदार हैं। baba कहते हैं भले पुराने बच्चे भी हैं, लेकिन उनको भी इस गीत को समझना चाहिए। बच्चे समझते हैं हम कितने बेसमझ बन गए हैं, लेकिन baba आकर हम बच्चों को समझदार बना रहे हैं। हर एक अपनी अपनी समझ से वरिष्ठ इंजीनियर आदि बनते हैं। हम तो आत्मा को समझदार बनाना है। आत्मा पढ़ती है शरीर द्वारा, परंतु बाहर में जो भी शिक्षा मिलती है वो है अल्पकाल के लिए, वो भी शरीर निर्वाहार्थ। भल कोई कन्वर्ट भी करते हैं, हिंदुओं को क्रिश्चियन बना देते हैं, किस लिए? थोड़ा सुख पाने के लिए, पैसे, नौकरी आदि सहज मिलने के लिए, आजीविका के लिए। अब तुम बच्चे जानते हो हमको पहले पहले तो आत्मा अभिमानी बनना पड़े। यह है मुख्य बात। जब हम आत्माभिमानी बनते हैं तब निरोगी बन जाते हैं। baba कहते हैं अब तुम बच्चे जानते हो हमको अभी यही पुरुषार्थ करना है। ऐसा कोई मनुष्य नहीं है जो रोगी नहीं बनता हो, कुछ ना कुछ तो होता जरूर है। baba कहते हैं कलयुगी दुनिया में कोई भी मनुष्य हो पूरा निरोगी नहीं होता है, कुछ ना कुछ तो बीमारी होती है। काल के चंबे में आ जाते हैं, अचानक मृत्यु को पा लेते हैं। यह भी तुम बच्चे जानते हो, तुम बच्चे सिर्फ भारत को ही नहीं सारे विश्व की सर्विस करते हो, वो भी गुप्त रीति से। baba कहते हैं मूल बात है बाप को कोई नहीं जानते, मनुष्य होकर और पारलौकिक बाप को नहीं जानते हैं, उनसे प्यार नहीं रखते हैं। अब बाप कहते हैं मेरे साथ प्यार रखो। baba कितने प्यार से प्यार दे रहे हैं, baba कितना प्यार से कह रहे हैं मेरे साथ प्यार रखो, मेरे साथ प्यार रखते रखते तुमको मेरे साथ ही वापस चलना है। baba कहते हैं जब तक वापस चलो तब तक इस छी छी दुनिया में रहना पड़ता है। पहले पहले देह अभिमानी से देही अभिमानी बनो, तब तुम धारणा कर सकते हो और बाप को याद कर सकते हो, शिव baba को याद कर सकते हो। और देही अभिमानी बनना कैसे है? हमें रोज baba यही पाठ पढ़ाते हैं कि अपने को आत्मा समझो, अपने को आत्मा समझो, ये शरीर विनाशी है, आत्मा देह से निकल जाती है। तो दो चीज हुई ना, बाप समझाते हैं तुम आत्मा हो, आत्मा ही पुनर्जन्म लेती है, आत्मा ही शरीर लेकर पाठ बजाती है। बार बार baba समझाते हैं अपने को आत्मा समझो, आत्मा समझो। इसमें बड़ी मेहनत चाहिए और मेहनत हम बच्चों को करनी है, क्योंकि पुरानी दुनिया में निरोगी हो ना सके। यह लक्ष्मी नारायण निरोगी एवर हेल्दी है, वहां आयु भी बड़ी होती है, रोगी विशेष होते हैं, वाइसलेस रोगी नहीं होते, वो है संपूर्ण निर्विकारी दुनिया। बाप खुद कहते हैं इस समय सारी विश्व खास भारत रोगी है, तुम बच्चे पहले पहले निरोगी दुनिया में आते हो। baba कहते हैं याद की यात्रा में रहना है, आत्मा की यात्रा है, बाप परमात्मा के पास जाने की यात्रा है, यह स्पिरिचुअल यात्रा। यह अक्षर कोई समझ नहीं सकेंगे। baba कहते हैं यह अक्षर दुनिया वाला तो समझ नहीं सकेंगे, लेकिन तुम बच्चे भी नंबरवार समझते हो, क्योंकि ये रूहानी यात्रा है। खुद होगा नहीं, दूसरों को बताएंगे कैसे जो तीर लगेगा, क्योंकि अंदर अगर वो समझ नहीं है हम दूसरों को कैसे समझा सकते हैं। baba कहते हैं स्त्री पति को कितना याद करती है, यह है पतियों का पति, बापों का बाप, गुरुओं का गुरु, गुरु लोग भी उस बाप को याद करते हैं, शिव पिता निराकार को।
क्राइस्ट भी बाप को ही याद करते थे, परंतु उनको कोई जानते नहीं है। बाप जब आए तब आकर अपनी पहचान देवे। भारतवासियों को ही बाप का पता ही नहीं है तो दूसरों को कैसे पता चलेगा? क्योंकि भारत सबसे पुरानी है। प्राचीन योग भगवान ने सिखाया है, यह है भावना। बाप समझाते हैं सच्चा सच्चा योग तो मैं ही कल्प कल्प आकर सिखलाता हूं, वो भी एक ही बार। मुख्य बात है अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, इसको ही रूहानी योग कहा जाता है। बाकी सबका है जिस्मानी योग। ब्रह्म से योग रखते हैं, वो भी बाप तो नहीं है ना, वो तो महतत्व है, रहने का स्थान। तो राइट एक बाप ही है, एक बाप को ही सत्य कहा जाता है। यह भी भारतवासियों को पता ही नहीं बाप ही सत्य कैसे हैं। वही सचखंड की स्थापना करते हैं, सचखंड और झूठखंड। तुम जब सचखंड में रहते हो तो वहां रावण राज्य होता नहीं है, किसी भी प्रकार की दुख नहीं होती है, किसी भी प्रकार की तकलीफ नहीं होती है। तो उस दुनिया में जाने के लिए हमें अभी पुरुषार्थ करना है, राजयोग को अच्छी तरह जीवन में धारण करना है। बाबा कहते हैं यह लक्ष्मीनारायण मालिक है उस दुनिया के, भल प्रजा भी मालिक है, परंतु दर्ज तो बहुत है ना। भारतवासी भी सब कहते हैं हम मालिक हैं, गरीब भी भारत का मालिक अपने आप को समझेगा। बाबा कहते हैं राजा और प्रजा में कितना फर्क है। भले प्रजा मालिक अपने आप को समझता है, लेकिन फर्क तो बहुत है ना। तो बाबा कहते हैं पवित्रता भी जरूरी है, हेल्थ वेल्थ भी चाहिए। स्वर्ग में सब है ना। बाप एम ऑब्जेक्ट समझाते हैं, जब हम यहां संपूर्ण पवित्रता को धारण करेंगे तब वो सतयुग में संपूर्ण डबल ताजधारी बनेंगे। बाबा ने मुरली में कहा था यह भी चित्र हो, डबल सिरताज राजाओं के आगे सिंगल ताज वाले माथा झुकाते हैं। अभी बाबा कहते हैं तुमको राजाओं का राजा डबल सिरताज बनाता हूं मैं। बुलाते भी हम कि आकर पतित पावन, आकर हम आत्माओं को पावन बनाओ। पहले मुख्य बात है पावन बनने की, फिर सतयुग में जाएंगे, राज करेंगे, खुशी में रहेंगे, जो भी है, लेकिन पहले है अपने को पावन बनाना है, मतलब याद करना है भगवान को, याद से अपने आप को पावन बनाना है। बाबा कहते हैं ये बात चिंतन करते हुए हम बच्चों को बहुत खुशी में रहना है। बच्चों को खुशी नहीं रहती है क्योंकि चिंतन करते नहीं है। तो बच्चों को स्थायी खुशी क्यों नहीं रहती है? क्योंकि माया का ऑपोजिशन बहुत है, इसीलिए खुशी कम हो जाती है। लेकिन मायाजीत बनने के लिए हमें सदा खुश रहना है।
और अच्छे पुरुषार्थ करके अपने पद को भी ऊंचा बनाना है। जब हम योग करेंगे तो हमारी आयु भी बड़ी होगी। संगम युग पर भगवान से सब कुछ मिले, वहां तो सब कुछ मिला ही हुआ है। तुम कह सकते हो हमारा उद्देश्य है मनुष्य को आस्तिक बनाना, धनी का बनाना। अभी सब निधन के बने हैं, हम धन का बनते हैं। सुख शांति संपत्ति का वर्षा देने वाला बाप है। baba कहते हैं आज धारणाओं में जैसे बाप सदैव आत्माभिमानी है, ऐसे आत्माभिमानी रहने का पुरुषार्थ करना है पूरा पूरा। एक बाप को दिल से प्यार करते करते बाप के साथ घर चलना है। बेहद के बाप का पूरा पूरा रिगार्ड रखना है, अर्थात बाप के फरमान पर चलना है। बाप का पहला फरमान है बच्चे अच्छी रीति पढ़कर पास हो जाओ। इस फरमान को पालना करना है। baba वरदान दे रहे हैं, सेंस और इसेंस के बैलेंस द्वारा अपनेपन को सुहा करने वाले विश्व परिवर्तक भव। सेंस अर्थात ज्ञान की पॉइंट्स, समझ और इसेंस अर्थात सर्वशक्ति स्वरूप स्मृति और समर्थ स्वरूप। इन दोनों का बैलेंस हो तब अपनापन व पुरानापन स्वाहा हो जाएगा। हर एक सेकंड, हर संकल्प, हर बोल, हर कर्म विश्व परिवर्तन की सेवा प्रति स्वाहा होने से विश्व परिवर्तक स्वतः बन जाएंगे। जो अपनी देह की स्मृति सहित स्वाहा हो जाते हैं उनके श्रेष्ठ वाइब्रेशन द्वारा वायुमंडल का परिवर्तन सहज हो जाता है। baba स्लोगन में कह रहे हैं, प्राप्तियों को याद करो तो दुख व परेशानी की बातें भूल जाएंगे। आज की मुरली के अनुसार हम सो मान लेंगे, मैं विश्व परिवर्तक आत्मा हूं। इसी के साथ मुरली को और भी गहरी रीति से चिंतन करते हुए दिन भर खुश रहेंगे, क्योंकि हमारे खुशी गायब हो जाती है इसलिए क्योंकि हम मुरली को चिंतन नहीं करते हैं, ज्ञान को चिंतन नहीं करते हैं। तो baba ने क्लियर कह दिया, ज्ञान को चिंतन करते रहो तो चेहरे पे मुस्कान रहेगी। इसी के साथ पुरुषार्थ में आगे बढ़ते रहें, baba को याद करते रहें चौबीसों घंटे और मुस्कुराते हुए जीवन को खुशनुमा बनाएं। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।